नमस्कार, मैं रिया जेम्स और आप देख रहे हैं ABNN NEWS. भारत में इन दिनों कोयला संकट पर भारी कोहराम मचा है। इसकी वजह से देश के ऊर्जा संयंत्रों के पास कम स्टॉक का होना है। कोयले की कमी से देश में बड़े बिजली संकट की बात भी कही जा रही है। बिजली संकट की वजह से पहले चीन में हालात खराब हुए। लेबनान की राजधानी बेरूत में कल की पूरी रात लोगों को अंधेरे में बितानी पड़ी। अब भारत के करोड़ों लोगों पर भी अंधेरे में रहने का संकट मंडरा रहा है। जून में पावर प्लांट में सत्रह दिनों का कोयला का स्टॉक मौजूद था, जबकि अक्टूबर में कोयले से चलने वाले पावर प्लांट के पास सिर्फ चार दिन का कोयले का स्टॉक है। लेकिन केंद्र सरकार कह रही है कि कोयले का कोई संकट नहीं है, देश में बिजली की कोई किल्लत नहीं आने वाली है। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री ने कहा कि ना तो देश में कोयले की कमी है और ना ही बिजली संकट आने वाला है। ऊर्जा मंत्री ने कहा, आज की तारीख में चार दिन से ज्यादा का स्टॉक है। कल एक मिलियन टन की जरूरत थी, उससे ज्यादा का स्टॉक मिला। अभी चार दिनों का स्टॉक है और धीरे-धीरे बढ़ रहा है। चार दिन का मतलब नहीं है कि चार दिन बाद खत्म हो जाएगा, चार दिन में और स्टॉक आएगा और ये बढ़ जाएगा। केंद्रीय ऊर्जा मंत्री के मुताबिक कुछ महीने पहले तक स्टॉक सत्रह दिनों का था, लेकिन मानसून के मौसम की वजह से कोयला खदानों में पानी भर गया और ट्रेनों की आवाजाही में दिक्कत हुई, जिसकी वजह से स्टॉक में कमी आई। पर अब हालात सामान्य हो रहे हैं और जल्द ही स्थिति पहले जैसे होगी। देश में पैदा होने वाली सत्तर फीसदी बिजली थर्मल पावर प्लांट से आती है। एक सौ पैंतीस पावर प्लांट कोयले से चलते हैं। इनमें से सात अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस तक के आंकड़ों की बात करें तो तीन पावर प्लांट में तीन दिन से भी कम का कोयला बचा है। उनहत्तर प्लांट में चार दिन से भी कम का कोयला बचा है। तेरह प्लांट में से पाँच दिन से कम का कोयला बचा है। तेईस प्लांट्स में से सात दिन से भी कम का कोयला बचा है। तो ऐसे में केंद्रीय बिजली प्राधिकरण के आंकड़े बताते हैं कि भारत अपनी ज़रूरत के नब्बे फीसदी से अधिक कोयले की आपूर्ति देश से ही करता है। भारत ज़रूरत के हिसाब से इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया से कोयले का आयात करता है। कोरोना काल में बिजली मांग में भी तेजी आई। चीन ने अपनी चाल चली और देश में भी कोरोना और बारिश की वजह से देश में कोयले की कमी हो गई। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।